नमस्कार, Tibettv के हिंदी प्रसारण में आप सभी का स्वागत है। Tibettv के साप्ताहिक हिंदी समाचार में हम दर्शकों को परम पावन Dalai Lama, वर्तमान तिब्बत के परिस्थिति, निर्वासन में तिब्बत तथा विश्वव्यापी तिब्बती आंदोलन के संदर्भ में जानकारी प्रस्तुत करते हैं। आपके साथ मैं हूं तेंजिन पेलजोर। देखिए इस सप्ताह के प्रमुख खबर। Sikyong पेम्पा त्सेरिंग को परम पावन Dalai Lama जी का व्यक्तिगत रूप से दर्शन मिला। परम पावन Dalai Lama जी ने Gaden शर्चे सेंटर द्वारा आयोजित करुणा के माध्यम से विश्व शांति कार्यक्रम को संबोधन। परम पावन Dalai Lama जी ने भारत के प्रमुख रक्षा अध्यक्ष जनरल बिपिन रावत की निधन पर संवेदना प्रकट की। तिब्बती पर्यावरण कार्यकर्ता दोंगे का चीनी जेल में यातना के कारण गंभीर स्वास्थ्य स्थिति। केंद्रीय तिब्बती प्रशासन द्वारा नोबेल शांति पुरस्कार के 32वें वर्षगांठ पर आधिकारिक समारोह का आयोजन। निर्वासित तिब्बती सांसद के संसदीय प्रतिनिधिमंडल ने भारतीय सांसदों के बीच तिब्बत हिमायत अभियान शुरू की। निर्वासित तिब्बती सांसद ने बीजिंग ओलंपिक की राजनयिक बहिष्कार के समर्थन में बयान। भारत में विभिन्न तिब्बत समर्थक संगठनों द्वारा नोबेल शांति पुरस्कार दिवस पर अनेक कार्यक्रमों का आयोजन। अब सुनिए समाचार विस्तार से। इसी 15 दिसंबर 2021 की सुबह केंद्रीय तिब्बती प्रशासन के Sikyong श्री पेम्पा त्सेरिंग को परम पावन Dalai Lama जी ने व्यक्तिगत रूप से दर्शन दिया है। Sikyong पेम्पा त्सेरिंग ने कशाक की जिम्मेदारी लेने के बाद से पहली बार उन्हें परम पावन Dalai Lama जी का व्यक्तिगत रूप से आशीर्वाद मिला है। पत्रकारों को संबोधित करते हुए Sikyong ने परम पावन Dalai Lama जी का आभार प्रकट करते हुए कहा कि वह परम पावन Dalai Lama जी के मार्गदर्शन और आशीर्वाद के साथ चीन तिब्बत संघर्ष की समाधान तथा तिब्बती जनता की सेवा में कार्य करते रहेंगे।
གཅིག དང ཕྱེད ཀ ལྷག ཅིག ད ལྟ རྒྱལ བ རིན པོ ཆེ མི མང མཇལ འཕྲད གནང ཡ དེ གནང ཡོད མ རེད། ནད ཡམས ཀྱི རྐྱེན བྱས བྱས དེ ནས བཟུང མི མང མཇལ འཕྲད གནང ཡ དེ འགོ བཙུགས གནང བ རེད། གནང སོང།
गत 11 दिसंबर 2021 को परम पावन Dalai Lama जी ने ताइवान के Gaden शर्चे सेंटर द्वारा आयोजित करुणा के माध्यम से विश्व शांति विषय पर एक समारोह को संबोधित किया था। यह समारोह विशेषकर परम पावन Dalai Lama जी को नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित किए जाने की 32वें वर्षगांठ के उपलक्ष्य में आयोजित किया था। ज्ञातव्य है कि परम पावन Dalai Lama जी को नोबेल शांति समिति ने सन 1989 में उनके द्वारा सार्वभौमिक उत्तराधिकारी तथा दुनिया में शांति विकसित करने की अथक प्रयासों के लिए सम्मानित किया था।
कार्यक्रम से पूर्व परम पावन Dalai Lama जी ने उपस्थित सभी भाइयों एवं बहनों, विशेषकर हान भाइयों और बहनों को शुभकामनाएं प्रकट की। अपने संबोधन में उन्होंने कहा कि हमने सदियों से घनिष्ठ संबंधों का आनंद लिया है। हमारे बीच राजनीतिक उतार चढ़ाव देखे होंगे, परंतु हमारे बीच भाईचारा और बहनापा की गहरी भावना बनी हुई है। हम तिब्बती और हान लोगों में बौद्ध धर्म के प्रति भक्ति सम्मान रहा है। जब मैंने चीन के मुख्य भूमि का दौरा किया था, तब मैंने अनेक मठों और भगवान बुद्ध की मूर्तियां देखी है। इससे ये स्पष्ट होता है कि हमारे बीच गहरी धार्मिक संबंध रहा है। परम पावन Dalai Lama जी ने कहा कि हमारे सभी धार्मिक परंपराएं एक दूसरे को प्रेम और करुणा के साथ व्यवहार करने का महत्व पर शिक्षा देती है। भगवान बुद्ध ने भी ये सिखाया कि अनुशासित मन आनंद का स्रोत है, जबकि अनियंत्रित मन केवल संकट पैदा करता है। परम पावन Dalai Lama जी ने भारत के पहले प्रमुख रक्षा अध्यक्ष जनरल बिपिन रावत समेत अन्य अधिकारियों का घातक हेलीकॉप्टर दुर्घटना में असामयिक निधन पर गहरा दुख प्रकट करते हुए श्रद्धांजलि अर्पित की है। अपने संदेश में परम पावन Dalai Lama जी ने जनरल रावत समेत अन्य अधिकारियों के लिए प्रार्थना व्यक्त करते हुए सभी पीड़ित परिजनों के प्रति संवेदना प्रकट की। उन्होंने जनरल रावत द्वारा देश के सेवा में लंबे समय से योगदान देने के लिए सलाम दिया है। साथ ही केंद्रीय तिब्बती प्रशासन के Sikyong पेम्पा छिरिंग और अध्यक्ष खेम्पो सोनम तेम्फेल ने सीडीएस जनरल बिपिन रावत के निधन पर संवेदना प्रकट किया है। इस हफ्ता परम पावन Dalai Lama जी ने अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन को एक पत्र लिखकर अमेरिका के कई राज्यों में भीषण तूफान के कारण जान माल की नुकसानों से प्रभावित लोगों के प्रति चिंता एवं सहानुभूति प्रकट किया है। संयुक्त राष्ट्र यूरोपीय संघ और मानवाधिकार डेस्क को मिली विश्वसनीय सूत्रों के अनुसार तिब्बत के नागचू शहर से तिब्बती व्यक्ति थोंके की स्वस्थ स्थिति मौत के करीब जैसी हालत है। उनकी ये हालत चीनी जेल में लंबे समय तक यातना झेलने के कारण हुआ है। आपको ज्ञात है कि थोंगे को चीनी शासन ने निर्वासन में तिब्बतियों को चीन सरकार के खिलाफ तिब्बतियों द्वारा खनन विरोधी प्रदर्शन के बारे में जानकारी साझा करने के लिए गिरफ्तार किया है।
तोंगे एक पर्यावरण कार्यकर्ता है जिन्होंने तिब्बत के पर्यावरण के संरक्षण में अनेक कार्यक्रम किया है। इसी प्रकार चीनी शासन ने तिब्बत के ङाबा क्षेत्र से भिक्षु व प्रसिद्ध विद्वान गो शेरब ग्यात्सो को एक गुप्त सुनवाई में 10 साल की सजा सुनवाई है। उनकी जबरन गायब होने पर संयुक्त राष्ट्र विशेषज्ञों ने संयुक्त रूप से चिंता प्रकट करते हुए चीन सरकार से सवाल उठाई है। परम पावन चौदहवें Dalai Lama जी को नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित करने की बत्तीसवें वर्षगांठ पर केंद्रीय तिब्बती प्रशासन ने Sikyong सभागार में एक आधिकारिक समारोह का आयोजन किया था। इस समारोह में केंद्रीय तिब्बती प्रशासन के प्रमुख Sikyong पेम्बा छिरिंग, सभापति खेम्पो सोनम तेम्फेल, मुख्य न्याय आयुक्त कर्मा डमडुल, न्याय आयुक्त तेंजिन लुंगतोक सहित अन्य उच्च अधिकारियों शामिल हुए थे। अपने कशा के बयान में Sikyong पेम्बा छिरिंग ने परम पावन Dalai Lama जी द्वारा विश्व शांति तथा धार्मिक सद्भाव में बहुमूल्य योगदान के बारे में जानकारी साझा की।
Sino The adoption of non-violence and mutually beneficial means of dialogue with the Chinese government to resolve the Sino-Tibetan conflict 3 led to the establishment of contact with China and subsequent visits of Tibetan supreme representatives in and outside Tibet and dispatch series of fact-finding delegations to Tibet.
उन्होंने कहा कि परम पावन Dalai Lama जी ने हमेशा प्रेम और करुणा के सिद्धांत को अपने जीवन में अपनाने पर जोर दिया है और किसी भी संघर्ष को हल करने के लिए अहिंसा का मार्ग अपनाने की सलाह दिया है।
In his letter to China,
इसी प्रकार अध्यक्ष खेम्पो सोनम तेम्फेल ने निर्वासित तिब्बती संसद के बयान में कहा कि परम पावन Dalai Lama जी शांति के अग्रदूत तथा विश्व के खजाना है। इसी प्रकार विश्व भर में रह रहे तिब्बती समुदाय तथा तिब्बत समर्थक संगठनों ने इस सुअवसर को परम पावन Dalai Lama जी द्वारा विश्व शांति हेतु योगदान के विषय पर अनेक कार्यक्रमों के साथ मनाई गई। बीजिंग में आयोजित होने वाली शीतकालीन ओलंपिक को लेकर हाल ही में कई देशों जैसे ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, न्यूजीलैंड, अमेरिका तथा ब्रिटेन ने इस खेल का राजनयिक बहिष्कार करने की घोषणा की है। इस संबंध में केंद्रीय तिब्बती प्रशासन के निर्वासित तिब्बती संसद ने एक अपील जारी कर स्वतंत्रता प्रेमी देशों की इस स्वभाव का स्वागत तथा सराहना किया है। अपने बयान में अध्यक्ष ने कहा है कि मध्यम मार्ग नीति चीन तिब्बत संघर्ष की समाधान हेतु केंद्रीय तिब्बती प्रशासन और तिब्बती लोगों की राजनीतिक नीति है। उन्होंने दुनिया के अन्य नेताओं से मानवता, नैतिक मूल्य तथा सत्य के साथ एकजुटता दिखाते हुए बीजिंग ओलंपिक का राजनयिक बहिष्कार करने की अपील की है।
निर्वासित तिब्बती सांसद के पांच सदस्यीय संसदीय प्रतिनिधिमंडल 13 से 23 दिसंबर 2021 तक तिब्बत मुद्दे को अधिक समर्थन जुटाने के लिए दिल्ली का आधिकारिक यात्रा कर रहे हैं। इस दौरा का मुख्य उद्देश्य भारत में चल रहे संसद सत्र के दौरान नीति निर्माताओं के साथ मुलाकात कर भारत सरकार से तिब्बत के प्रश्न को लेकर सक्रिय राजनीतिक समर्थन जुटाना है। अपने जागरूकता अभियान के दौरान संसदीय प्रतिनिधिमंडल ने भारत के कानून और न्याय मंत्री किरण रिजिजू, मंत्री रामदास अठवाले, सांसद वशिष्ठ नारायण सिंह, सांसद मेनका गांधी, सांसद वरुण गांधी, सांसद अनिल अग्रवाल, सांसद के सी रामामूर्ति, सांसद अजय निषाद, सांसद जामयांग नामग्याल आदि कई गणमान्य व्यक्तियों के साथ मुलाकात की। इसी प्रकार हिमाचल प्रदेश के Dharamsala में चल रहे विधानसभा सत्र के दौरान निर्वासित तिब्बती सांसद के अध्यक्ष खेम्पो सोनम तेम्फेल के नेतृत्व में एक संसदीय प्रतिनिधिमंडल ने वन मंत्री राकेश पठानिया के आमंत्रण पर हिमाचल प्रदेश विधानसभा का दौरा किया था। इस दौरान संसदीय प्रतिनिधिमंडल ने विधानसभा अध्यक्ष विपिन सिंह परमार, विधायक मुकेश अग्निहोत्री, ऊर्जा मंत्री श्री सुखराम, मंत्री सरवीन चौधरी तथा अन्य कई विधायकों के साथ चर्चा की। परम पावन चौदहवें Dalai Lama जी को 10 दिसंबर उन्नीस सौ नवासी को विश्व शांति हेतु अटूट योगदान के लिए नोबेल शांति समिति ने उन्हें नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। इस संबंध में भारत में तिब्बत समर्थक संगठनों ने नोबेल शांति पुरस्कार दिवस और अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस पर तिब्बत मुद्दा को अधिक जागरूकता बढ़ाने के लिए अनेक कार्यक्रम व समारोह का आयोजन किया था। इसके उपलक्ष्य में भारत तिब्बत मैत्री संघ के अहमदाबाद, जोधपुर एवं भंडारा इकाई और तिब्बती स्वेटर मार्केट संघ ने संयुक्त रूप से इस सुअवसर को हर्ष उल्लास के साथ मनाया। भारत तिब्बत मैत्री संघ के हजारीबाग, मुजफ्फरपुर तथा मैसूर इकाई ने तिब्बत में मानवाधिकार स्थिति पर संगोष्ठी का आयोजन किया था। इसी प्रकार भारत तिब्बत सहयोग मंच दिल्ली, बोमदिला तथा तवांग प्रांत ने चीनी शासन द्वारा तिब्बत में चलाए जा रहे मानवाधिकार उत्पीड़न पर मानवाधिकार बाइक रैली, विशाल प्रदर्शन तथा चीन तिब्बत संघर्ष पर वेबिनार का आयोजन किया था।
केंद्रीय तिब्बती प्रशासन के मुख्यालय Dharamsala में भारत तिब्बत मैत्री संघ Dharamsala ने दो दिवसीय हिमालयन उत्सव का समारोह आयोजन किया था। इस समारोह में Sikyong पेम्पा त्सेरिंग, निर्वासित तिब्बती संसद के अध्यक्ष खेम्पो सोनम तेम्फेल समेत स्थानीय गणमान्य व्यक्तियों ने मुख्य अतिथि के रूप में भाग लिया। इस पावन अवसर को अंतर्राष्ट्रीय भारत तिब्बत सहयोग समिति Meerut, Himalayan Committee for Action on Tibet Salugara और भारत तिब्बत संघ जयपुर ने भी अपने स्थानीय स्तर पर उत्साह के साथ मनाई गई। साथ ही तिब्बत के प्रिय मित्र और Core Group for Tibetan Cause के क्षेत्रीय संयोजक श्री संदेश मेश्रम ने दक्षिण भारत के चार राज्यों में जन जागरण साइकिल यात्रा शुरू किया था। यहाँ तक कि तिब्बत समर्थकों ने तिब्बती युवा कांग्रेस द्वारा बीजिंग ओलंपिक के बहिष्कार में बंगलुरु से दिल्ली तक आयोजित बाइक रैली के फ्लैग ऑफ कार्यक्रम में भी भाग लिया था। भारत में तिब्बत समर्थक समूह के बीच समन्वय कार्यालय भारत तिब्बत समन्वय केंद्र ने वाराणसी तथा माओ के स्कूलों और कॉलेज में अ डे फॉर तिब्बत कार्यक्रम का आयोजन किया था। भारत में सक्रिय तिब्बत समर्थक समूह ने इस बार की नोबेल शांति पुरस्कार दिवस और मानव अधिकार दिवस पूरे जोश और सक्रियता के साथ आयोजित किया था। इसी के साथ आज का खबर यही समाप्त होती है। अगले हफ्ते हम फिर मिलेंगे। मुझे दीजिए आज्ञा। नमस्कार।